सो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सब बच्चों को अपने चैनल Sarkari Result में। दोस्तों यहाँ पे है अभी डाटा एनालिसिस यानी economic semester four skill enhancement course में ये है और ये छोटा सा नोट्स है, ठीक है, 123 पेज का, और इसमें कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स दिए हुए हैं जो आपको कवर करना है आपके एग्जाम्स के लिए, ठीक है। सबसे नंबर वन है डाटा, जिसमें आपको डाटा बताया जाएगा क्या डाटा क्या है, किस तरीके से डाटा स्टोर होता है, डाटा कैसे बनता है, ठीक है, डाटा के एनालाइजन क्या होती है, ठीक है, पहला ये हो गया। दूसरा आपका है तीसरे नंबर का इंपॉर्टेंट डिस्प्रेशन। उसके बाद आपका फिफ्थ नंबर टॉपिक, ये भी इंपॉर्टेंट है। उसका सिक्स नंबर और सेवेंथ नंबर, ठीक है, और एट्थ, ये जो पाँच छः टॉपिक्स हैं ये इंपॉर्टेंट है। और इसमें एक न्यूमेरिकल भी आता है, ठीक है। न्यूमेरिकल है आपका फर्स्ट पेज में सेकेंड, यानी कि फर्स्ट और सेकेंड चैप्टर में आपके न्यूमेरिकल्स हैं और इसमें बहुत शॉर्ट तरीके से समझाया गया है। देखिए यहाँ पे सबसे पहले है types of data, primary data और सेकेंडरी डाटा, दो टाइप के डाटा होते हैं। प्राइमरी डाटा में क्या है कि आपको डाटा जो है कॉल्ड प्राइमरी, इसमें आपको जो मेन जो डाटा होता है उसको प्राइमरी डाटा कहते हैं, ठीक है। हम मेन चीज़ को हम प्राइमरी कहते हैं, सेकेंडरी चीज़ को जो दूसरी चीज़ होती है उसे हम सेकेंडरी डाटा कहते हैं। उसके बाद जो प्राइमरी डाटा होता है यूज होता है case of special purpose investigation. Data किसमें यूज होता है? इन्वेस्टिगेशन में, ठीक है। Method of collecting primary data, data के मेथड आए और ये एग्जाम में पूछे जाते हैं कि मेथड्स क्या-क्या हैं डाटा को कलेक्ट करने के लिए, तो आप लोग ये याद कर लेना, पांच हैं, ठीक है। Direct, direct personal investigation, indirect oral investigation, through local correspondence, through questionnaire mailed to informants, through schedule filled by informants. तो ये है कुछ डाटा के मेथड्स, ठीक है। इनके डिटेल में हल्का हल्का डिटेल में आपको बताया गया नीचे। तो ये बुक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, ये नोट्स बुक आपको मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ से आप लोग डाउनलोड कीजिए। प्लस में आप लोग हमें टेलीग्राम पे फॉलो कर लेना, वहाँ पे क्या क्या आपको नोट्स वगैरह, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वगैरह मिलते रहते हैं। और ई कॉमर्स की जो बुक है वो वेबसाइट पे अपलोड नहीं है, तो ये मुझे नोट्स के तौर पे दिल्ली यूनिवर्सिटी के वेबसाइट पे मिला है और इसमें कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स दिए हुए हैं, ठीक है, जिसमें कि मैंने आपको बता दिया है कौन-कौन से टॉपिक्स इंपॉर्टेंट होंगे, कौन-कौन से टॉपिक्स आपको ज़्यादा पढ़ना है, ठीक है। टाइम कम है, आप लोग जल्दी से जाइए, इसको डाउनलोड कीजिए और पढ़ाई अपना स्टार्ट कीजिए। प्लस में आप लोग इस वीडियो को शेयर जरूर करना और अगर चैनल पे पहली बार हो तो सब्सक्राइब जरूर करके जाना, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आप लोग बोलिएगा तो इसको मैं डिटेल में समझा दूंगा, ठीक है, एक पूरा प्रॉपर वीडियो बना के कोई चैप्टर वाइज जो इंपॉर्टेंट होगा उसको मैं डिटेल में समझा दूंगा। तो आप लोग प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताना। और जो बच्चे हिंदी में हैं उनके लिए थोड़ा सा वेट कीजिए, उनके लिए भी मैं ई कॉमर्स का ला रहा हूँ, ठीक है। थोड़ा सा वेट कर लीजिए, जल्दी ही आपके ई कॉमर्स के भी आपको मिल जाएगा, ठीक है। मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।